सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज शाम सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको अवगत कराना चाहेंगे कि आज एक हजार रुपया खाते में आया है और ये केवल मुजफ्फरनगर जनपद में आया है, जहां से जसोदा बहन है मुजफ्फरनगर जिले से। उन्होंने ऑल इंडिया को स्क्रीनशॉट भी भेजा है और लिख कर के भी भेजा है कि नमस्ते भैया जी, आज एक हज़ार रुपये आए हैं, दो हज़ार नहीं आया है। जसोदा नाम है, जिला इनका मुजफ्फरनगर है। ऐसे में कहना चाहेंगे यही हज़ार रुपये जिनको लेकर के काफ़ी चर्चाएं हो रही हैं। काफ़ी जगह ये पैसा बहनों को एक हज़ार मद में रिचार्ज के भी हाल फिलहाल में देखने को मिले हैं और कुछ जगह जो हाट कूट के तहत जो कुछ सामग्री वगैरह खरीदने के लिए हैं, जिनमें कि साफ सफाई के लिए हो गया, ऐसे ही सब कुछ, उनके लिए भी हज़ार रुपये आने थे। तो वो पैसे जो है यहाँ पर आप देख रहे हैं, उनमें से कहीं कहीं कुछ कुछ पहुँचे हैं, लेकिन हर जगह नहीं पहुँचे। तो इनके यहाँ केवल हज़ार रुपये आए हैं, जिसका एक ये मैसेज उन्होंने भेजा है। अब ये वाले पैसे उनके कैसे हैं, ये जब उससे चेक करेंगी तभी पता चल पाएगा। तीस नवंबर है और आज आज ही ये पैसा उनके खाते में हज़ार रुपया आया है। अगर आप में से किसी भी जनपद में अन्य बहनों का भी आया हो तो आप भी कमेंट बॉक्स में अवगत करा सकती हैं। वहीं दूसरी तरफ अन्य किसी जनपद में आज की डेट में आया हुआ कोई भी मैसेज देखने को नहीं मिला। साथ ही साथ बहनों, आपको बता दें कि पोषण ट्रैकर पर जो नया अपडेट आया है उसको लेकर के बहनों ने काम करना भी शुरू कर दिया। जैसे सुशीला बहन है, गाजीपुर से आती हैं, उन्होंने आंगनबाड़ी अपना सेंटर ओपन किया पोषण ट्रैकर पर। उसके बाद वहीं पर कैप्चर आंगनबाड़ी सेंटर फोटो के वाले ऑप्शन में गई और उन्होंने एक ये फोटो इस तरह से वहां से कैप्चर कर ली। कैमरे का ये सिंबल भी बन करके आता है। उसके बाद ऐसे फोटो दिखने लग जाती है और फिर उसको वो अपना सेव कर लेती हैं। साथ ही साथ यहाँ पर रेखा बहन है जालौन से, उन्होंने भी वही किया, उन्होंने भी अपने आंगनबाड़ी सेंटर आने वाले बच्चों का फोटो कैप्चर किया और ऐसे वहां पर अपलोड किया। ये काम हर आंगनबाड़ी बहनों को करना होगा, आज नहीं तो कल। चीज़ों को आप सबको सीखना है, तो जितना जल्दी स्टार्ट कर देंगी उतना ही अच्छा है। तो यहाँ पर आप देखिएगा जैसे इन बहनों के वहाँ बच्चे भी खूब पढ़ने आते हैं, आप यहाँ पर देख ही सकते हैं। ऐसे ही ज्योत्सना बहन है औरैया से आती हैं, उन्होंने भी यही किया है, उन्होंने भी अपने वहाँ बच्चों का फोटो अपने जो है पोस्टर ट्रैकर पर अपलोड किया। तो जब आप सेंटर ओपन करते हैं तो इस तरह से कर सकते हैं, या कोई कार्यक्रम गतिविधि टाइप का भी सेंटर पर जब होता है तो उस दिन भी वो फोटो आप लगा सकती हैं। नीतू वर्मा बहन है, सीतापुर जनपद से आती हैं और उन्होंने अपने वहाँ सीतापुर के जो डीपीओ हैं मनोज कुमार राव जी, उनके द्वारा जारी एक लेटर ऑल इंडिया को भेजा है। 29 नवंबर को सीतापुर के डीपीओ महोदय ने एक लेटर निकाला और ये लेटर भेजा है सीडीपीओ और सुपरवाइजरों के लिए। पत्रांक संख्या इक्कीस सैंतीस है। आइए देखते हैं इस लेटर में उन्होंने क्या-क्या आगे लिखा। लिखा गया है, मुख्य विकास अधिकारी कार्यालय पत्र संख्या 475 23 नवंबर के द्वारा अन्य पिछड़े वर्गों के गरीब व्यक्तियों की जो पुत्रियां हैं उनकी शादी अनुदान का लाभ दिलाए जाने के लिए लाभार्थियों के ऑनलाइन आवेदन कराए जाने के संबंध में निर्देश दिए गए हैं कि आंगनबाड़ी केंद्रों पर कार्यरत आंगनबाड़ी जो कार्यकर्ता हैं इनके माध्यम से संबंधित गांवों में 31 मार्च 2024 तक अन्य पिछड़े वर्ग, जिनमें अल्पसंख्यक पिछड़े वर्ग को छोड़ करके जो हैं, उनके गरीब व्यक्तियों की पुत्रियों की होने वाली शादी का ऑनलाइन आवेदन करा करके उसकी सूचना संलग्न प्रारूप पर उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें, जिससे उनको लाभान्वित कराने की कार्रवाई की जा सके और योजना के अंतर्गत लाभार्थियों के पात्रता की शर्तें भी दर्शाई गई हैं कि कौन-कौन से वो अन्य पिछड़े वर्ग के व्यक्ति हैं जिनके लिए वो वहां पर शर्तें हैं। तो आइए शर्तें आपको बता देते हैं। पहली शर्त है कि योजना के अंतर्गत आवेदक की वार्षिक जो आय है वो ग्रामीण क्षेत्र में छियालीस हजार अस्सी रुपया से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और शहरी क्षेत्र में छप्पन हजार चार सौ साठ रुपये से अधिक नहीं होनी चाहिए। शादी की तिथि को जो है वर यानी लड़के की आयु 21 साल वर्ष हो जानी चाहिए और कन्या की जो आयु है वो 18 वर्ष या उससे अधिक जो है होनी चाहिए। यहाँ पर लिखा गया, देखिए नहीं होनी चाहिए लिख दिया गया, समझ रहे हैं आलम। देखो यहाँ पर पहले आ, शादी की तिथि को वर की आयु 21 वर्ष तथा कन्या की आयु 18 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए, यहाँ पर लिख दिया गया। तो क्या 18 वर्ष से कम उम्र की कन्याओं का शादी हो जाएगा? ऐसे भाई बाल विवाह तो रुकेगा नहीं, बढ़ जाएगा। अधिकारियों को सोचना चाहिए लेटर टाइप करने से पहले। आप भाई बहन भी खुले तौर पर यहाँ पर पढ़ सकते हैं क्या लिखा है, शादी की तिथि को वर की आयु 21 वर्ष तथा कन्या की आयु 18 वर्ष या उससे अधिक नहीं होनी चाहिए। अब उससे अधिक हो जाए तो ठीक है, 18 से ऊपर, 18 से कम नहीं होनी चाहिए, ऐसा होना चाहिए था। लेकिन यहां पर लिखा है 18 या उससे अधिक नहीं होनी चाहिए कन्या की आयु। बताओ तो ये चीजें हैं। एक परिवार से अधिकतम दो पुत्रियों की शादी के लिए अनुदान अनुमन्य होगा। आवेदन शादी की तिथि से 90 दिन पूर्व तथा 90 दिन बाद तक ही स्वीकार होगा। मान लो आपके वहां अगर 90 दिन के अंतराल में कोई शादियां हुई हैं तो वो भी इसका अनुदान पा सकते हैं। या मान लीजिएगा 90 दिन के अंतराल में बोला गया पहले या बाद में, तो इस तरह से अनुदान मिल जाएगा। आवेदन को जो है ऑनलाइन आवेदन भरने से पूर्व आवेदन को लिखा गया, जबकि आवेदक लिखना चाहिए था। भाई जिन्होंने भी इसको टाइप किया है बहुत मिसप्रिंट हैं, आप देखिएगा आवेदक की जगह पर आवेदन लिख दिया गया। तो लिखा इन्होंने कि आवेदक को ऑनलाइन आवेदन भरने से पूर्व ये होना था, लेकिन आवेदन को ऑनलाइन आवेदन भरने से पूर्व उन्होंने लिख करके यहां पर भेज दिया। अपने आधार कार्ड, पुत्री के आधार कार्ड, आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर, जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, आधार कार्ड से लिंक बैंक खाता, शादी का कार्ड आदि अभिलेख भी होने आवश्यक हैं। साथ ही आवेदक शादी अनुदान पोर्टल, जो कि यहाँ पर शादी अनुदान dot U P S D C dot G O V dot in पर ऑनलाइन आवेदन कर सकता है। आवेदक की हार्ड कॉपी संलग्न संलग्नकों सहित संबंधित तहसील और विकास खंड इनमें जमा कराना होगा। अतः आप सभी को निर्देश किया जाता है कि उपरोक्त मानक के अनुसार गरीब व्यक्तियों की पुत्रियों की होने वाली शादी का ऑनलाइन आवेदन कराकर उसकी सूचना संलग्न प्रारूप पर उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें। ये एक लेटर रहा है डीपीओ कार्यालय से। वहीं इस संबंध में आप देखेगा ये रहा पूरा एक ब्यौरा भरने का लिखा गया है। पिछड़ी जाति शादी अनुदान योजना के अंतर्गत ग्राम पंचायत विकास खंडवार कराए गए ऑनलाइन आवेदकों का विवरण। तो यहाँ पर देखिए विकास खंड का नाम, जिसमें क्रम संख्या का कॉलम, ग्राम पंचायत के नाम का, आवेदक की पंजीकरण संख्या यानी आवेदन की पंजीकरण संख्या, आवेदक का नाम, पिता का नाम, शादी की तिथि और मोबाइल नंबर, इस तरह से चीजें यहाँ पर दर्शाई गई हैं। आगे देखिएगा यहाँ पर रागिनी बहन है कन्नौज से, जिन्होंने ये जानकारी ऑल इंडिया को भेजी है। साथ ही साथ एक और जानकारी है, प्रेमा देवी बहन है बहराइच से, और जिला अधिकारी जो है बहराइच की, जो कि मोनिका रानी है बहराइच की जिलाधिकारी, उन्होंने 9 नवंबर को अपने यहाँ से एक लेटर निकाला है। लेटर भेजा है जिला पंचायत राज अधिकारी को जनपद बहराइच में। इसमें उन्होंने लिखा कि हाट कुक्ड मील योजना के ग्रामीण क्षेत्रों को को-लोकेटेड जो है यहाँ पर आंगनबाड़ी केंद्रों पर आवश्यकता अनुसार बर्तन की उपलब्धता सुनिश्चित कराए जाने के संबंध में, यानी हाट कुक्ड योजना को लेकर के तेजी चल रही है, तो हाट कुक्ड के लिए ही जो है बर्तनों की जो व्यवस्था होनी है उससे जुड़ा हुआ डीएम ने एक ये आदेश दिया।
इसमें उन्होंने क्या लिखा, उपरोक्त विषयक निदेशक बाल विकास सेवा पुष्टाहार तथा महानिदेशक स्कूल शिक्षा उत्तर प्रदेश लखनऊ के द्वारा आंगनबाड़ी केंद्रों पर पंजीकृत तीन से छह वर्ष के बच्चों के लिए को-लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्रों में हॉट कुक्ड फूड योजना के संचालन के लिए निर्गत की गई संयुक्त गाइडलाइन विषयक पत्र संख्या दस इक्कीस छब्बीस अक्टूबर के बिंदु संख्या चार में के एक में उक्त योजना के संचालन के लिए को-लोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्रों पर भोजन परोसने और बच्चों के खाना खाने के बर्तन, जिनमें प्लेट, कटोरी, गिलास, चम्मच, इनकी अनुपलब्धता की स्थिति में संबंधित ग्राम सभा, नगर पंचायत, नगर पालिका परिषद, नगर निगम, जिन भी क्षेत्रों के अंतर्गत जो सेंटर होंगे उस हिसाब से व्यवस्थाएं की जाएंगी। जैसे ग्राम में जो है ग्राम प्रधान हो गए, यानी ग्राम सभा हो गई, ऐसे ही चीजें यहाँ पर अलग-अलग लिखी गई हैं। तो आवश्यक बर्तनों की व्यवस्था सुनिश्चित कराने विषयक निर्देश दिए गए हैं। अतएव बाल विकास परियोजना अधिकारी के द्वारा उपलब्ध कराई गई जनपद के अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्र में संचालित कोलोकेटेड आंगनबाड़ी केंद्रों की सूची एवं निदेशालय बाल विकास सेवा पुष्टाहार के द्वारा जैम पोर्टल के माध्यम से बर्तन क्रय करने के लिए निर्धारित स्पेसिफिकेशन पत्र के साथ संलग्न करके आपको इस निर्देश के साथ प्रेषित है कि सूची में आंगनबाड़ी केंद्रों पर हॉट कुक्ड मील योजना के सफल क्रियान्वयन के लिए प्रथम चरण में प्रति केंद्र 25 बच्चों के लिए बर्तनों की उपलब्धता निर्धारित स्पेसिफिकेशन के अनुसार कराना सुनिश्चित करें। इस तरह से ये एक जानकारी आई। वहीं दूसरी तरफ संगीता बहन है, जालौन से आती हैं और जालौन में 28 नवंबर को प्रभारी चिकित्सा अधिकारी ने एक लेटर बाल विकास परियोजना अधिकारी जो कि जो है खंड कोच और डकोर के लिए भेजा है। राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम के अंतर्गत विप्स प्रशिक्षण के संबंध में है। लिखा गया, महोदय अवगत कराना है कि मिशन निदेशक राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन उत्तर प्रदेश के पत्रांक संख्या दर्शाई गई है और राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम के अंतर्गत प्रत्येक आंगनबाड़ी केंद्र की आंगनबाड़ी कार्यकर्ती का विप्स प्रशिक्षण दिनांक 30 नवंबर से 8 दिसंबर तक संलग्नक माइक्रो प्लान के अनुसार प्रशिक्षण स्थल पर बाल विकास परियोजना कार्यालय कोच के सभागार में प्रातः 10 बजे से होना प्रस्तावित है। आपसे अनुरोध है उक्त विप्स प्रशिक्षण में प्रत्येक आंगनबाड़ी केंद्र की कार्यकर्ता और संलग्नक माइक्रो प्लान के अनुसार प्रशिक्षण में प्रतिभाग करने के लिए आदेशित करने की कृपा करें। तो स्वास्थ्य विभाग की तरफ से प्रशिक्षण मिलना है, जिसको लेकर के कार्यकर्ताओं को 30 नवंबर आज से लेकर 8 दिसंबर तक ये प्रशिक्षण वहां दिया जाएगा।
साथ ही साथ ये राष्ट्रीय बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम के अंतर्गत विप्स प्रशिक्षण का माइक्रो प्लान भी है। 30 तारीख को आज न्याय पंचायत जो है पचीपुरी शायद है और किशुनपुरा। फिर एक तारीख को कल होगा जो है गुरावटी और चमेड़ में। फिर चार दिसंबर को पनियारा में होगा, पाँच दिसंबर को विलाया में होगा, छः दिसंबर को पिंडारी में होगा, सात दिसंबर को बड़ा गांव और एट वगैरह में होगा। एट एट वहाँ न्याय पंचायत का नाम है। आठ दिसंबर को फिर खरूसा, ये वहाँ के जो है आपने विवरण स्वरूप जो है न्याय पंचायतों को देखा है। वहीं कार्यालय उप कृषि निदेशक कन्नौज से एक लेटर आया है। प्रमोद सिरोही हैं उप कृषि निदेशक कन्नौज में। उनतीस तारीख को उन्होंने अपने यहाँ से कल ही ये आदेश जारी किया है, जिसका पत्रांक बारह पैंसठ है और ये लेटर भेजा गया है खंड विकास अधिकारी जो कन्नौज के हैं उनको अवगत कराया गया। विकसित भारत संकल्प यात्रा कार्यक्रम में माननीय प्रधानमंत्री जी के उद्बोधन का लाइव प्रसारण 30 नवंबर को प्रातः साढ़े नौ बजे से आज होना था। इस कार्यक्रम के लिए वैन उपलब्ध होने के कारण विकासखंड कन्नौज के ग्राम मियागंज में 30 तारीख को आज विकसित भारत संकल्प यात्रा कार्यक्रम का आयोजन जो है किया जाएगा, यानी आज हो चुका होगा। शेष विकास खंडों के लिए वैन उपलब्ध होते ही पृथक से पत्र निर्गत किए जाएंगे। इस तरह से ये मैटर आया था। वहीं पर जिला कार्यक्रम अधिकारी जो बांदा के हैं, 25 नवंबर को के एन तिवारी जी ने भी एक लेटर जारी किया था, जो कि मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना से संभावित पात्र लाभार्थियों का सत्यापन करने के उपरांत ऑनलाइन आवेदन पत्र भरवा करके योजना का जो लाभ है वो दिलाए जाने के संबंध में था। इस लेटर को सुपरवाइजरों को और सीडीपीओ को डीपीओ महोदय ने भेजा था। आगे इसमें उन्होंने क्या लिखा जरा सुनिए कि 17 अक्टूबर के अंतर्गत मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना की सभी छह श्रेणियों के अंतर्गत जो पात्र बालिकाएं हैं उनका ऑनलाइन आवेदन पत्र आंगनबाड़ी कार्यकर्ती के माध्यम से भराए जाने के निर्देश निर्गत हैं। जिलाधिकारी महोदय बांदा के पत्र संख्या बारह सत्रह नौ नवंबर द्वारा मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना की सभी छह श्रेणियों के अंतर्गत पात्र बालिकाओं का ऑनलाइन आवेदन पत्र कार्यकर्ताओं के माध्यम से भरवाए जाने के लिए आपको निर्देश किया गया। तत्क्रम में नियोजन विभाग द्वारा पोर्टल पर उपलब्ध कराई गई सूची में 420 बालिकाएं हैं जिनका योजना की पात्रता के अनुसार पात्र अपात्र का सत्यापन किया जा चुका तथा सत्यापन के बाद 405 बालिकाओं का ऑनलाइन आवेदन कराया जाना। साथ ही योजना के अंतर्गत 132 आवेदकों के बैंक खाते का विवरण गलत होने के परिणाम स्वरूप विभाग द्वारा भुगतान नहीं किया गया, जिनका सही बैंक खाता विवरण पोर्टल पर अपलोड किया जाना है। आपको निर्देश है नियोजन विभाग द्वारा जनपद बांदा के पोर्टल पर उपलब्ध कराई गई 405 बालिकाओं की सूची और बैंक खाता गलत हुए 132 आवेदकों की ब्लॉकवार सूची इस आशय के साथ प्रेषित है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ती को आवेदकों से संपर्क करके उनका सही बैंक विवरण और बैंक पासबुक की छाया प्रति अधोहस्ताक्षरी कार्यालय में उपलब्ध कराए जाने के लिए 405 बालिकाओं को ऑनलाइन आवेदन कराने के लिए सुधार कराना सुनिश्चित करें। इसके बारे में यहाँ पर चीजें लिखी गई हैं। साथ ही अमृता बहन है बलिया से, उन्होंने अपने वहां पर बच्चों को ये खाना वाना खिलाया है जिसका फोटो भेजा है। और साथ ही दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। धन्यवाद।